Good morning my YouTube family, कैसे हैं सब? आई होप सब अच्छे होंगे, अपने घर में स्वस्थ होंगे और मस्त होंगे। सबसे पहले आप सभी को नए साल की ढेर सारी शुभकामनाएँ। मैं हूँ जुन्नी सिंह और मेरी कुकिंग चैनल में आप सभी का स्वागत है। फ्रेंड्स, आज मैं आप लोग के साथ शेयर करने वाली हूँ यूपी और बिहार की बहुत ही फेमस रेसिपी। यहाँ पर आप देख रहे हैं कि मैं जल्दी जल्दी मटर छील रही हूँ, तो आपको पता चल ही गया होगा कि मैं कौन सी रेसिपी आप लोग के साथ शेयर करने वाली हूँ। तो मैं आज बनाने वाली हूँ निमोना। फ्रेंड्स, ये ऐसी रेसिपी है जिसे आप कम मसालों में ही बहुत ही टेस्टी बना सकते हैं। तो हमारे यूपी बिहार में किस तरह से ये निमोना की सब्जी बनती है। फ्रेंड्स, सर्दियों के मौसम में तो हरे मटर सभी के घरों में आते हैं और ये रेसिपी सभी के घरों में बनाए जाते हैं और सभी को बहुत ही पसंद आते हैं। बस कुछ बनाने के नियम अलग होते हैं। तो फ्रेंड्स, मैं हूँ बिहार की, तो मैं अपने तरीके से इस रेसिपी को बनाऊंगी। अगर आप लोग को रेसिपी पसंद आए तो मेरी वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। यहाँ पर हमने हाफ के जी मटर लिए थे, तो उसमें से दो कप एकदम फ्रेश फ्रेश मटर निकले हैं। तो एक कप का मैं इस तरह से दरदरा पीस लेती हूँ मिक्सी के जार में। यहाँ पर हमें इसे दरदरा ही पीसनी है, हमें इसकी फाइन पेस्ट नहीं बनानी है। और यहाँ पर हमने दो टमाटर को इस तरह से कट कर लिए हैं, चार हरी मिर्च, एक बारीक कटी हुई प्याज और दो तीन हमने आलू इस तरह से लंबे लंबे शेप में काट लिए हैं। ये नया आलू है, तो इसे हमने पहले पानी से अच्छे से धो लिए थे। धोने के बाद इसके छिलके निकाल कर हमने इस तरह से काटे हैं। चलिए तो फिर गैस ऑन करते हैं और कढ़ाई, पैन कुछ भी ले सकते हैं आप, किसी भी बर्तन में इस रेसिपी को बना सकते हैं। तो यहाँ पर मैं दो बड़े चम्मच सरसों का तेल इसमें डाल रही हूँ, क्योंकि हमारे बिहार में ज़्यादातर सरसों के तेल में ही खाना बनते हैं। तो पहले हम आलू को इस तरह से फ्राई कर लेते हैं। आलू को इस तरह से हम फ्राई कर लेंगे थोड़े से, तो बहुत ही टेस्टी सब्जी बनती है। अगर आपको आलू पसंद है तो आप डालिए, वरना आप इसे स्किप कर सकते हैं। लेकिन निमोना की सब्जी में आलू डाली जाती है तो बहुत टेस्ट अच्छा लगता है। यहाँ पर हमने आलू को अच्छे से फ्राई कर लिए हैं। ये फिफ्टी परसेंट से अधिक कुक हो चुकी है, तो मैं इसे प्लेट में निकाल कर रख लेती हूँ। फ्रेंड्स, मैं फिर से आप लोग को याद दिला देती हूँ कि अगर आप लोग को रेसिपी पसंद है तो अपने दोस्तों में इस वीडियो को ज़रूर शेयर कीजिएगा। यहाँ पर हमने सभी आलू को इस तरह से प्लेट में निकाल कर रख लिए हैं। अब उस बचे हुए तेल में हम पीसी हुई हरे मटर को भी हम इसमें भून लेंगे। इससे क्या होगा कि निमोना का टेस्ट और भी बढ़िया आती है, एकदम सौंधा सौंधा बहुत ही टेस्टी सब्जी बनती है। तो हम इसे भी इस तरह से फ्राई कर लेते हैं।
भून लेते हैं बढ़िया से। और ये जो पेन में इस तरह से चिपक रही है ना, तो आप इसे पलटन से रगड़ रगड़ कर छुड़ा लीजिए। इसी से सब्जी का बहुत ही बढ़िया टेस्ट होती है। तो यहाँ पर देख सकते हैं कि आप मटर एकदम से अच्छे से भून चुकी है और मटर ड्राई हो चुकी है। तो मैं इसे एक प्लेट में निकाल कर रख लेती हूँ। अब इस सब्जी में हम एक खास चटनी की तैयारी करते हैं। तो ये देखिए, यहाँ पर हमने धनिया के पत्ते को इस तरह से धोकर काट लिए हैं और जिसमें हमने मटर पीसे थे उसी में हमने इसमें डाल दिए हैं मिक्सी के जार में। और दो हरी मिर्च हमने इसमें डाले हैं और ये सात से आठ लहसुन के कलियाँ और इसकी हमने एक चटनी बना ली है फाइन। ये देखिए इस तरह से। अब हम फिर से पैन में तेल डालेंगे, एक बड़े चम्मच और आधा चम्मच जीरा और दो हरी मिर्च। मिर्च को हमने बीच से इस तरह से काट लिए हैं और जब जीरा और मिर्च अच्छे से चटक जाए तब हम इसमें डालेंगे बारीक कटी हुई प्याज। प्याज को हम अच्छे से मीडियम टू लो आंच पर भून लेंगे। प्याज को हमें थोड़ी देर भूनने के बाद उसमें हम डालेंगे बारीक कटी हुई दो टमाटर और टमाटर को हम अच्छे से गलने देंगे। हम इसे ढककर पकाएंगे ताकि टमाटर और प्याज अच्छे से गल जाए। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं कि टमाटर अच्छे से गल चुकी है। तो हम इस तरह से पलटन से इसे अच्छे से दबा दबा कर इसे मैश कर लेंगे। अब हम इसमें डालेंगे हरी फ्रेश मटर जो हमने बचा कर रखे थे, उसे हम इसमें डाल देंगे और उसे लगातार चलाते हुए एक मिनट भूनेंगे ताकि मटर का भी कच्चापन ख़त्म हो जाए। मटर, प्याज और टमाटर सभी चीज़ों को अच्छे से भूनने के बाद इसमें डालेंगे हम स्वाद अनुसार नमक। नमक आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग ही डालिए। और इसमें डालेंगे हम आधा चम्मच लाल मिर्च पाउडर, एक चम्मच धनिया पाउडर, आधा चम्मच हम डालेंगे इसमें गरम मसाला और आधा चम्मच से भी कम इसमें डालेंगे हम हल्दी पाउडर। हल्दी पाउडर इसमें हम कम डालेंगे क्योंकि इस सब्जी में हल्दी कम पड़ती है। यहाँ पर हम सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स करेंगे, मसालों को थोड़ी देर भूनेंगे। भूनने के बाद हम जो धनिया पत्ता की चटनी बनाई थी उसे हम इसमें डाल देंगे और इसे भी हम थोड़ी देर भूनेंगे। यहाँ पर हमें ध्यान देने कि हमें इसे मीडियम टू लो आंच पर ही पकानी है, तो हम इसे लगातार चलाते हुए ध्यान देते हुए भूनेंगे। फ्रेंड्स, अब आप यहाँ पर देख सकते हैं कि मसाले बहुत ही अच्छे से भून चुके हैं। सभी चीज़ों को हमने अच्छे से भून लिए हैं। मसालों से बहुत ही बढ़िया खुशबू आ रही है। तो अब हम क्या करेंगे कि इस समय जो फ्राई की हुई आलू है वो हम इसमें डाल देंगे और उसे भी बढ़िया से इसमें मसालों में अच्छे से मिलाएंगे। ये देखिए इस तरह से। और ये जो हमने पीसी हुई मटर को हमने भुने थे उसे भी हम इसमें डाल देंगे। आप यहाँ पर देख सकते हैं कि मटर एकदम दरदरा पीसी हुई थी। तो सभी चीज़ों को हम अच्छे से फिर से मिक्स करेंगे। ये देखिए इस तरह से चलाते हुए। अब हम इसमें ज़रूरत के अनुसार पानी डालेंगे। तो हमने इसमें डेढ़ कप पानी डाले हैं।
सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स करते हुए चलाएँगे और चलाने के बाद इसे हम पाँच से सात मिनट के लिए मीडियम आंच पर पकाएँगे ढककर। आपको इस सब्जी में धनिया के पत्ते डालने की कोई ज़रूरत नहीं है, क्योंकि हमने इस धनिया के पत्ते को पीस कर इसमें डाल दिए हैं तो उसका टेस्ट इसमें आएगा, बहुत ही बढ़िया टेस्ट आएगा। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि सब्जी पककर तैयार हो चुकी है, बहुत ही बढ़िया सब्जी बनी है। तो चलिए मैं एक बार चेक कर लेती हूँ। देखिए आलू भी बहुत ही बढ़िया से पक चुकी है। ये देखिए यहाँ पर आलू भी बहुत ही बढ़िया से पक चुकी है और मटर भी पक चुकी है। तो इस तरह से आप चेक कर लीजिएगा। फ्रेंड्स, आप इस सब्जी को रोटी, चावल, पूरी पराठे किसी के साथ भी खा सकते हैं। ज़्यादातर इस रेसिपी को चावल या रोटी के साथ ही खाया जाता है। तो फ्रेंड्स, कैसी लगी आपको आज की ये रेसिपी? अगर वीडियो पसंद है तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन की घंटी को ज़रूर प्रेस कर दीजिएगा। इससे क्या होगा कि जब भी मैं वीडियो डालूंगी उसकी नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास जाएगी। फ्रेंड्स, आप लोग को ये रेसिपी कैसी लगी और आप लोग इस वीडियो को कहाँ से देख रहे हैं मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। मुझे सपोर्ट कीजिए और अपने घरों में स्वस्थ रहिए, सुरक्षित रहिए। फिर मिलती हूँ एक नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए बाय। Thanks for watching.